होली और दीपावली ऐसे दो दिन हैं जिस दिन एनर्जी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है, जिस दिन अगर हम उपाय करें तो वो ज़्यादा अच्छे असर देते हैं, ज़्यादा पॉजिटिव होते हैं और माहौल भी खुशनुमा होता है। देखिए, सबसे पहले आप अपनी राशि के हिसाब से, अगर मेष राशि है, अगर वृश्चिक राशि है, और ये दो राशि मेष और वृश्चिक राशि अगर लाल कपड़े में चांदी का एक चौरस टुकड़ा बांध कर अपने कैश बॉक्स में रखें तो फाइनेंशियली आपके लिए अच्छा रहेगा। इसी तरीके से वृषभ राशि और तुला राशि, ये लोग सिल्वर कलर के कपड़े के अंदर अगर थोड़े से, हम ये बोल सकते हैं, आपने सुना होगा जौ जिसको बोलते हैं, इसको बांध कर रखें तो इनके लिए साल भर अच्छा, हैप्पी और प्रॉस्परस रहेगा। इसी तरीके से मिथुन राशि और साथ-साथ कन्या राशि, ये लोग ग्रीन कलर के कपड़े के अंदर मूंग साबुत की दाल और एक गोल तांबे का सिक्का, जो सिंपल कॉपर का कॉइन, ये डालकर अपने कैश एरिया में रख दीजिए, आपके लिए प्रॉस्परस रहेगा। कर्क राशि वाले लोग डेली अपने मदर के पैर छुएं और साथ ही साथ रोज़ सुबह कच्चे दूध का अगर तिलक लगाएंगे 50 से 60 दिनों तक, होली के दिन से शुरुआत करते हुए, तो आपकी लाइफ में बहुत अच्छे और पॉजिटिव चेंजेस आएंगे। इसी तरीके से अगर हम बात करें सिंह राशि के लोगों की, सिंह राशि के लोग इसी तरीके से जैसे कर्क ने किया, आप अपने फादर के पैर छुएं और केसर की एक डिब्बी अपने साथ रखें तो आपके लिए बहुत प्रॉस्परस रहेगा। अब अगर हम बात करें धनु राशि की और हम बात करें मीन राशि की, क्योंकि आपका स्वामी है गुरु, आप लोग पीले कपड़े के अंदर हल्दी की चार गांठ बांध कर अपने वर्क प्लेस पर रख देंगे तो आपको दुश्मन तंग नहीं करेंगे। और मकर और कुंभ राशि वाले लोग एक ब्लूइश पर्पलिश कपड़ा ले लें, उसके अंदर थोड़ी सी काले तिल डालकर आप शिवलिंग के पास 5-6 घंटे के लिए रखिए या फिर घर में शिव जी की फ़ोटो के आगे रखिए, फिर इसको अपने वर्क एरिया में रखिए तो आपको पॉजिटिविटी मिलेगी।